फ्रेंड, आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही एक और नई मज़ेदार कमाल की photo Editing करना सिखाऊंगा। जैसी photo Editing आपने थंबनेल में देख ली है, ठीक है। तो इस तरह की photo Editing करने के लिए आपने ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। ये वाली प्ले स्टोर से आपने काइनमास्टर आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और इस तरह की photo Editing इसी एप्लीकेशन में आप कर सकते हैं इजी तरीके से, बहुत आसान तरीके से, ठीक है। किस तरीके से करेंगे फुल डिटेल के साथ आपको बताऊंगा। आपने वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो आपने कहीं से भी शॉर्ट नहीं करना, ठीक है। तो वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है। उससे पहले अगर आपने मेरी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हुआ तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन होगी उसको नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दें, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ, ठीक है। तो आपने इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपने क्रिएट now पे क्लिक करना है, ठीक है। इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह की Frame खुल के आ जाएंगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। आपने सात Frame खुल के आ जाएंगी तो आपने ये वाली Frame सेलेक्ट करनी है, ठीक है। ये वाली, इस पे क्लिक करना है आपने और यहाँ से आपने इसको नेक्स्ट करना है, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद तो ये नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपने एक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है सबसे पहले, ठीक है। बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के लिए आपने मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करना है और ये जो आपको ऊपर सबसे फर्स्ट नंबर पे लिखा हुआ नज़र आ रहा है बैकग्राउंड, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है इमेज के ऊपर। तो यहाँ से आपने ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है और इसको आपने ओके कर देना है, ठीक है। ओके करने के बाद आपने करना क्या है कि आपने मेरी डिस्क्रिप्शन ओपन करनी है वीडियो देखते ही, ठीक है। वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने एक लिंक दिया हुआ है, आपने वो लिंक ओपन करना है और वहाँ से आपने ग्रीन स्क्रीन PNG download करनी है Girl हैंड की, ठीक है। तो उसको डाउनलोड करने के बाद आपने ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद आपने वो वाली PNG select करनी है, ठीक है, ऐड करना है, ठीक है। PNG ऐड करने के लिए आपने लेयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ऊपर मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपने डाउनलोड वाला फोल्डर में आ जाना है और आपने ये वाली PNG select करनी है, ठीक है।
इसको सेलेक्ट करने के बाद आपने इसको फुल स्क्रीन करना है। इस स्क्रीन पे आपने क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये जो आपको वाइट वाली स्क्रीन नज़र आ रही है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये फुल स्क्रीन हो जाएगी, ठीक है। इसको करने के बाद ये तो हमारे काम सारे कंप्लीट हो गए हैं। अब आपने फिर से इसी पीएनजी के आप ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आपने थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक क्रोमा की का ऑप्शन मिलेगा, आपने क्रोमा की के ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस बटन पे आपने क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो ग्रीन स्क्रीन है ये रिमूव हो जाएगी ऑटो ऑटो ही, ठीक है। इसको करने के बाद आपने अपनी फ़ोटो अब सेलेक्ट करनी है, ठीक है। फ़ोटो आप किस तरीके से सेलेक्ट करेंगे करेंगे यहाँ पे अपने लेयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है, मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पे अपने गैलरी में आ जाना है। यहाँ से अपने गैलरी में से आपने जो भी फ़ोटो सेलेक्ट करनी है वो फ़ोटो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे ये वाली फ़ोटो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ, ठीक है। रोटेट करके इसको आपने यहाँ पे रखना है, यहाँ पे जहाँ पे ये ब्लैक स्क्रीन आपको नज़र आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे रखने के बाद आपने करना क्या है कि आपने इस फ़ोटो को सेंड टू बैक करना है, ठीक है। सेंड टू बैक करने के लिए आपने ऊपर ये जो आपको सबसे ऊपर थ्री डॉट के ऑप्शन नज़र आ रहे हैं तीन, आपने इनके ऊपर क्लिक करना है और आपको ये जो सेंड टू बैक लिखा हुआ नज़र आ रहा है आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है, तो आपकी फ़ोटो सेंड टू बैक हो जाएगी, ठीक है। सेंड टू बैक करने के बाद ये देख सकते हैं मेरी जो फ़ोटो की जो लुक है वो इस तरह की हो गई है, ठीक है। अब आप अपनी फ़ोटो को सेव कर कर सकते हैं। फ़ोटो को सेव करने का क्या तरीका कार है, आपने इस कैमरे के ऑप्शन पे क्लिक करना है और कैप्चर एंड सेव पे क्लिक करना है, तो ये फ़ोटो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। उसके बाद आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं, आप किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर भी शेयर कर सकते हैं और अपने दोस्तों को इस तरह की फ़ोटो एडिट करके शेयर करके उनको हैरान भी कर सकते हैं। तो ये फ़ोटो हमारी गैलरी में सेव हो गई है, तो मैं आपको एक और फ़ोटो भी करके दिखा देता हूँ। इस फ़ोटो को मैं यहाँ से कर देता हूँ डिलीट। डिलीट करने के बाद यहाँ से मैं एक और Girl की फ़ोटो ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से लेयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है, मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे Girl की जो भी आप फ़ोटो ऐड करना चाहें या सिलेक्ट करना चाहें वो फ़ोटो सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आपने ब्लैक स्क्रीन के ऊपर क्लिक करना है और ये जो आपको फर्स्ट नंबर पे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन नज़र आ रहा है आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपने भी इसको सेंड टू बैक कर देना है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं ये वाली फ़ोटो भी मेरी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो यहाँ से आपने इसको भी सेव कर लेना है।
सेव करने के लिए आपने कैमरे के ऑप्शन पे क्लिक करना है और कैप्चर एंड सेव पे क्लिक करना है। तो ये Photo भी आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी, ठीक है। तो ये तरीक़ाकार है आज की इस Editing का, ठीक है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।